पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नीतीश कुमार के नेतृत्व में आगामी Bihar का विधानसभा चुनाव लड़ा जाएगा और इसके साथ साथ नीतीश कुमार को ही नेता भी मान लिया गया है। ऐसी बातें आपने खूब सुनी होगी, लेकिन इन बातों के साथ साथ कई पैरेलली ऐसी बातें चल रही हैं और कई ऐसे जो प्लान हैं वो नीतीश कुमार के इर्द इर्द गिर्द घूमने लगे हैं। वो बहुत सारी नई नई कहानियों को जन्म दे रहे हैं। इस बार कहानी कुछ बदलने वाली है, ये बात हम आपको लगातार कह रहे हैं। हम आपको ये भी बता रहे थे कि 2024 का चुनाव एक ऐसा मोड़ था जहां भारतीय जनता पार्टी को नीतीश कुमार की ज़रूरत थी। नीतीश कुमार को इसलिए ज़रूरत भारतीय जनता पार्टी ने समझा क्योंकि नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाना था और जो उनके पास फीडबैक थे, जो इंटरनल उनके रिपोर्ट थे, उस रिपोर्ट के अनुसार अगर नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन में होते तो मामला कुछ उलट सकता था। इसकी हमने कई आपको व्याख्या करके बताई है, कई विश्लेषण में हमने बताया है कि एक सौ बासठ का जो टारगेट था नीतीश कुमार का, वो बहुत ही ठोक बजा करके उन्होंने बनाया था। उसी के आधार पर जिस तरह से इंडिया गठबंधन ने इन तीन राज्यों में प्रदर्शन किया, वो आपके सामने रिजल्ट भी है। एक सौ बासठ सीटों में मात्र 60 सीटों पर रोक करके कहीं ना कहीं एक बात तो साफ नजर आ गया कि Bihar सहित उत्तर प्रदेश हो या पश्चिम बंगाल हो, यहाँ तक कि झारखंड में भी भारतीय जनता पार्टी को इंडिया गठबंधन रोकने में सफल हो गई। अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें कहा यह जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का ये प्रयास 2017 में जब नीतीश कुमार वापसी किए थे एनडीए गठबंधन में, महागठबंधन से, तब से ही ये प्लानिंग चल रही है कि नीतीश कुमार को कैसे कमज़ोर किया जाए। और ये प्लानिंग तब सक्सेस हुई जब 2020 में, हालांकि आप कह सकते हैं कि 2019 में क्यों नहीं, तो 2019 में फिर वही बात थी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बनाना था और ये चुनाव नीतीश कुमार का नहीं था, इसलिए नीतीश कुमार को कुछ भी दे करके Bihar की उनचालीस सीटें जीतने का जो फंडा था या उसका कहिएगा स्ट्रेटजी भारतीय जनता पार्टी ने बनाया था। अब भारतीय जनता पार्टी 2020 पर फोकस थी और नीतीश कुमार को जहां कमजोर करना था वहां भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार को कमजोर किया और सामने कर दिया था चिराग पासवान को। चिराग पासवान ने अपनी स्ट्रेटजी के तहत जिस तरह का प्रदर्शन किया और उनके साथ साथ कहा जाता है ना कि दही में सही, उपेंद्र कुशवाहा ने भी नीतीश कुमार को कमजोर करने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ा। 2025 का चुनाव कई आधारों पर लड़े जाने हैं, लेकिन इन सब के बाद जो वर्तमान परिस्थितियां बनी हैं और जो इधर पिछले पाँच दिनों में राजनीतिक माहौल बदले हैं और जो तरीके अपनाए जा रहे हैं और चर्चाएं जो चल रही हैं वो कुछ अलग कहानी कह रही हैं। एक तरफ आपने देखा होगा कि Bihar में जातीय राजनीति को ध्वस्त करने के लिए कई तरह के स्वांग रचे जा रहे हैं और कई तरह की चर्चाएं शुरू हो गई हैं। एक तरफ प्रशांत किशोर को आपने देखा होगा कि पिछले दो साल से लगातार वो Bihar में भ्रमण कर रहे हैं, यात्रा कर रहे हैं और जातीय बंधन को तोड़ करके अपने लिए चुनाव और वोट देने की बात कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में कितना सफल हुए हैं ये तो जब Bihar में विधानसभा का चुनाव होगा तब होगा, लेकिन उन्होंने प्रयास ज़बरदस्त किया है और इस प्रयास का असर साफ-साफ नज़र आ रहा है कि नीतीश कुमार और राष्ट्रीय जनता दल कहीं ना कहीं कमज़ोर हो रही है। Bihar के नेता जात बिरादरी के नैया पर सवार होकर के चुनावी बैतरनी पार करते हैं। अब ऐसे में 35 वर्षों का रिकॉर्ड अगर देखा जाए तो 1990 से लेकर के 2005 तक लालू राबड़ी की सरकार रही और जातीय आधार चुनाव होते रहे। जाति के बल पर ही 15 साल तक लालू प्रसाद और अपनी पत्नी राबड़ी देवी को सरकार में मुखिया बना करके रखे, ये बात प्रशांत किशोर भी कहते हैं और आंकड़े भी इस बात को कहते हैं। दूसरी तरफ नीतीश कुमार 2005 से पिछड़ा अगड़ा और फॉरवर्ड वोटों के एकजुट करके और जिस तरह से लालू प्रसाद का शासन था उसको सामने रख करके उसकी कमियां निकाल करके लगातार सरकार चलाते रहे और कब्जा किए रहे। 2025 के चुनाव में अब इन्हीं वर्जनाओं को तोड़ना है और इसके लिए कई सेक्टर्स तैयार किए गए हैं। हमने आपको एक खबर करके बताया है, आज सुबह ही हमने बताया और कल से लगातार, चाहे वो पंचनामा हो या फिर संपादक नमन मिश्रा जी के साथ हमने जो खबर किया था, उन सभी बात को लेकर के आपको इस बात का एहसास हो गया होगा कि भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर से अपने पुराने ढर्रे पर लौटने के लिए पूरी तैयारी कर चुकी है और ये नीतीश कुमार के लिए विष पीने के समान होगा। आपको याद होगा 2015 में ये बात नीतीश कुमार ने कहा था कि चंदन विष व्यापत नहीं, लिपटत रहत भुजंग। अब ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि 2015 में जब नीतीश कुमार इस विष को पीने के लिए तैयार थे और उन्होंने कहा था कि विष का असर चंदन पे नहीं होता है, भुजंग जब लिपटा रहता है तो, तो क्या एक बार फिर से नीतीश कुमार उसी धारा पर चलेंगे? क्योंकि जब जब नीतीश कुमार ने कहा है कि अब वो कहीं नहीं जाएंगे, नहीं पलटेंगे, उनके साथ नहीं जाएंगे, तब तक नीतीश कुमार ने अपने विचार बदले हैं और वो अपने ही बदले, जो वादे किए थे उसको तोड़ा है। अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें एक बात तो तय है कि नीतीश कुमार ने 200 का आंकड़ा तय किया है कि वो 200 सीटों को जीतेंगे, 243 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। वहीं आपको बता दें कि इन पूरी तैयारी के साथ साथ उनका अभी तक मानना यह है कि नीतीश कुमार कहीं भी इस बात को लेकर के तैयार हैं कि वो जिसके साथ भी रहेंगे मजबूती के साथ रहेंगे और इस बार नीतीश कुमार अपने फायदे और नुकसान के हिसाब से सीट शेयरिंग या फिर गठबंधन तय करेंगे। नीतीश कुमार को लेकर के जिस तरह से विपक्ष ने अपने इंडिया गठबंधन की तरफ से एक प्लानिंग के तहत सब कुछ चल रहा है, पहले भारतीय जनता पार्टी प्लानिंग पिछले 10 सालों से बनाती आ रही है कि उसे नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए क्या करना होगा, तो वहीं अब इंडिया गठबंधन भी कैसे नरेंद्र मोदी से लड़ाई लड़ी जाए, इसके लिए अब स्ट्रेटजी बनाना शुरू कर चुकी है। इसके लिए हमने आपको बताया ही कि अखिलेश यादव को किस तरह से आगे किया गया है और उन्होंने किस तरह के बयान दिए हैं। इसके अलावे आपने देखा होगा कि लालू प्रसाद चुप्पी साधे हुए हैं, तो वहीं तेजस्वी यादव नीतीश कुमार को लेकर के बहुत ज़्यादा क्रिटिकल नहीं है। इन सभी बातों को लेकर के ममता बनर्जी की भी याद आ रही है, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस भी लगातार अपने आप को तैयार करने में लगी हुई है कि कैसे भारतीय जनता पार्टी को मात दिया जा सके। लाख प्रयास के बाद भी भारतीय जनता पार्टी को इतना माहौल और इस तरह के स्थितियों के बाद भी भारतीय जनता पार्टी को मात देने में असफल रही है कांग्रेस। कांग्रेस के कारण क्षेत्रीय दल भी कमजोर हो रहे हैं, ये भी खबर हमने आपको बताया है। अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें कहा यह जा रहा है कि प्रशांत किशोर को सामने करके 2020 जैसी स्थिति पैदा कर दिया है भारतीय जनता पार्टी ने। लेकिन इसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी चुप नहीं बैठी है। भारतीय जनता पार्टी खुद भी नीतीश कुमार जिससे परेशान हो वो काम करना शुरू कर दिया है और गिरिराज सिंह को सामने खड़ा करके भारतीय जनता पार्टी ने कहीं ना कहीं अब हिंदुत्व वाला जो एजेंडा सामने रख दिया है वो नीतीश कुमार को काफ़ी परेशान करेगा। यानी कि नीतीश कुमार को इंडिया गठबंधन में जाने के लिए एक बेहतर माहौल और मार्ग कहा जा रहा है तो प्रशस्त होता हुआ दिखाई दे रहा है। जातीय समीकरण की बात को अगर देखा जाए तो Bihar से जातीय समूह और समीकरण टूटने वाला नहीं है, ये बात अभी तो कम से कम इस चुनाव में तो दिखता हुआ नजर नहीं आ रहा है। रहा सवाल नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी के रिश्तों की बात, तो इस रिश्ते में कहीं ना कहीं ना तो भारतीय जनता पार्टी के साथ जातीय समीकरण बहुत ज़्यादा हावी रहती है और न नीतीश कुमार के पास। नीतीश कुमार के पास अगर नीतीश कुमार के काम का और नीतीश कुमार के सुशासन का वोट है, महिलाओं का वोट है, सवर्णों का वोट है, तो भारतीय जनता पार्टी के पास हिंदुत्व का वोट है, जिस वोट को अपने पाले में करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने अपने हार्डकोर नेता गिरिराज सिंह को मार्केट में छोड़ दिया है। अब ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि एक तरफ नीतीश कुमार का वोट बैंक है जिस पर प्रशांत किशोर हावी हैं, तो दूसरी तरफ प्रशांत किशोर राष्ट्रीय जनता दल के वोट बैंक पर भी हावी हैं। कितना तोड़ पाते हैं इस जातीय समीकरण को, ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि जातीय समीकरण Bihar में अभी टूटता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। हालांकि अभी अभी नजर आया है हरियाणा के चुनाव में कि कई जातीय समीकरण और पारिवारिक पृष्ठभूमि की पार्टियां किनारे चली गई हैं, हाशिए पर चली गई हैं और क्षेत्रीय दलों का एक तरह समझिए तो जबरदस्त नुकसान हुआ है। Bihar में जातीय समीकरण पूरी तरह से खत्म नहीं हो सकता। दिल्ली और पंजाब में बदलाव हुए, लेकिन वह स्थिति Bihar में पूरी तरह से दिखाई नहीं दे रही है। यहाँ तक कि हरियाणा के चुनाव में भी ये देखने को मिला। नीतीश कुमार की हाल के दिनों में जिस तरह की स्थिति रही है, स्वास्थ्य को लेकर के उनकी चिंताएं बढ़ी हैं, वो भी एक बड़ी बड़ा कारण बनता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस तरह से प्रशांत किशोर ने 40 मुसलमानों को और 40 महिलाओं को टिकट देने की बात कही है, इसके अलावा उन्होंने जो जातीय गणना हुई है उसके आधार पर भी सीट शेयरिंग के समझौते को करने की बात की है, सीट लोगों उम्मीदवार उतारने की बात की है, ये भी एक बड़ी बात है। लगातार वो अपनी चीज़ें दिखाई दे रही है और लगातार वो काम भी कर रहे हैं। इन सभी बातों को लेकर के जिस तरह से Bihar में एक नया अध्याय जुड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, वो साफ-साफ बता रहा है कि नीतीश कुमार सहज नहीं दिखाई दे रहे हैं अभी भारतीय जनता पार्टी और एनडीए गठबंधन में। अगर ऐसा होता है तो कहीं ना कहीं एक बात तो साफ नजर आ रही है कि नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं और ये फैसला कहीं ना कहीं हक में जा सकता है इंडिया गठबंधन के। इंडिया गठबंधन पूरी तैयारी के साथ अब नीतीश कुमार को अपने पाले में करने की मुहिम में लगा हुआ है। देखना दिलचस्प होगा कि नीतीश कुमार क्या कुछ करते हैं और किस तरह का फैसला लेते हैं। इस पूरी कहानी में एक बात तो साफ-साफ नजर आ रही है कि भाजपा ने एक नई स्ट्रेटजी बनाई है। उस स्ट्रेटजी के तहत एक तरफ जहां प्रशांत किशोर, वहीं दूसरी तरफ गिरिराज सिंह अब फ्रेम में आ चुके हैं। और ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार के सामने एक बड़ा विकल्प है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ रह करके वो अपनी कुर्सी बचाएं या फिर पार्टी, क्योंकि पार्टी के भीतर भी ज़बरदस्त विद्रोह चल रहा है। और अगर नीतीश कुमार की स्थिति 2020 या उससे ख़राब होती है तो ऐसी स्थिति में ना उनके पास पार्टी बचेगी और ना ही उनकी कुर्सी, क्योंकि आपको पता है कि उनके 12 सांसद लगातार ये चर्चा चल रही है कि वो भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में हैं। कितना सच है ये तो वक्त बताएगा, लेकिन 2025 यानी कि Bihar में विधानसभा के चुनाव में नीतीश कुमार के लिए एक विकट परिस्थितियां उत्पन्न हो रही है। और अगर नीतीश कुमार और लालू दोनों कमज़ोर हो गए तो भारतीय जनता पार्टी की पैठ से कोई रोक नहीं सकता है और भारतीय जनता पार्टी अपना सिक्का और खूंटा दोनों Bihar में मजबूत कर लेगी। ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार क्या फैसला लेते हैं और नीतीश कुमार के लिए कौन सा फैसला मुफीद होगा, ये देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा। नीतीश कुमार चुप हैं और जब उनकी चुप्पी टूटेगी तो निश्चित रूप से Bihar में एक राजनीतिक भूचाल जरूर आएगा। जुड़े रहिए Bharatlive के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।